और यहाँ पे आप देखिए इक्वेटर जो कि जिसे भूमध्य रेखा कहा जाता है, इसी पर ही स्थित है विक्टोरिया लेक। पेरू तथा बोलीविया ये जो दो कंट्री हैं, इन कंट्रियों के बीच तो मैं अमरेंद्र आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल joriya academy पे।
हेलो दोस्त में स्थित है।
तो दोस्तों आज हम विश्व की प्रमुख झीलों से रिलेटेड टॉप 15 क्वेश्चंस को अपनी इस क्लास में करेंगे। तो क्लास को स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। जैसा कि आप देख रहे होंगे क्वेश्चन नंबर वन में दिया गया है कि टीटीकाका झील किस पर्वत पर स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, एंडीज पर्वत पर स्थित है टीटीकाका झील। यहाँ पे आप देखेंगे ये है साउथ अमेरिका का मैप। साउथ अमेरिका में आप देखिए पेरू तथा बोलीविया ये जो दो कंट्री हैं, इन कंट्रियों के बीच में स्थित है टीटीकाका झील। टीटीकाका जो झील है ये विश्व में सबसे ऊंचाई पर स्थित नौकागम्य झील के नाम से भी जानी जाती है। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेकंड नंबर क्वेश्चन में दिया गया है कि अफ्रीका की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया से कौन सी नदी निकलती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, नील नदी। आप देखिए यहाँ पे मैप में ये है अफ्रीका कॉन्टिनेंट और अफ्रीका कॉन्टिनेंट की जो प्रमुख नदियाँ हैं उनके बारे में हम एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे आप देखिए अफ्रीका की सबसे बड़ी जो झील है वो है लेक विक्टोरिया और यहीं से ही निकलती है नील नदी जो कि उत्तर की ओर बहती है। ठीक, यहाँ पे आप देखिए विक्टोरिया झील के जस्ट नीचे आपको टंगानिका झील देखने को मिलेगी। ये विश्व की सबसे लंबी झील मानी जाती है। और उसके बाद है न्यासा झील। न्यासा जो झील है ये भी अफ्रीका की एक प्रमुख झील है। और चाड झील से आपके क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चाड झील कहाँ स्थित है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट में स्थित है चाड झील। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्ड नंबर क्वेश्चन में देखिए आप दिया गया है कि विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कैस्पियन सागर जो है वो विश्व की सबसे बड़ी झील मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर में दिया गया है कि विश्व की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सुपीरियर झील जो है वो विश्व की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। ऑन्टारियो और मिशिगन ये भी मीठे पानी की झीलें हैं, लेकिन ये सबसे बड़ी झील नहीं है। एक बार हम मैप में देख लेते हैं। यहाँ पे आप देखिए ये यहाँ पे है ग्रेट lakes. ये पांच जो झीलें हैं इन्हें ग्रेट लेक के नाम से जाना जाता है। फर्स्ट नंबर पे जो है वो है लेक सुपीरियर। लेक सुपीरियर विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। उसके बाद आती है लेक मिशिगन और उसके बाद है लेक ह्यूरॉन फोर्थ नंबर पर है लेक ईरी और यहाँ पे जो आप फिफ्थ नंबर पे देखेंगे लेक ऑन्टोरियो। ये पांच झीलों को एक साथ हम ग्रेट लेक के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में दिया गया है कि हनीमून लेक के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number C, Titicaca lake को हनीमून लेक के नाम से जाना जाता है। ये एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन भी है, आपको ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सिक्स नंबर क्वेश्चन में दिया गया है कि निम्न में से कौन सी झील अफ्रीका महाद्वीप में नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number D, Titicaca lake. Titicaca lake को अभी हमने देखा कि यह हनीमून लेक के नाम से जानी जाती है और ये साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में स्थित है। ठीक, आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन में दिया गया है कि साइबेरिया की मोती के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, बैकाल झील को साइबेरिया की मोती यानी कि पर्ल ऑफ साइबेरिया के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे आप देखिए जो रशिया का साइबेरिया वाला एरिया है वहाँ पर स्थित है लेक बैकाल। ये विश्व की सबसे गहरी झील मानी जाती है। यह लेक बैकाल के चारों ओर सफ़ेद बर्फ होने के कारण ये झील बर्फ के बीच में नीले मोती की तरह चमकती है, इसलिए इसे पर्ल ऑफ साइबेरिया के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट में दिया गया है कि विश्व की सबसे लंबी झील कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, टंगानिका झील, जो कि अभी हमने अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर देखा था। ये विश्व की सबसे लंबी झील मानी जाती है और साथ ही साथ यह विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील भी है। ठीक, पहली सबसे गहरी झील बैकाल झील और नेक्स्ट नंबर की जो है वो है टंगानिका झील। ठीक, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन में दिया गया है कि ग्रेट लेक के अंतर्गत कितनी झीलें आती हैं? तो ग्रेट लेक के अंतर्गत टोटल अभी हमने देखा फाइव झीलें यानी कि पांच झीलें आती हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन में दिया गया है कि पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मृत सागर यानी कि डेड जो सी है वो पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल माना जाता है। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन में दिया गया है कि किस देश की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं मिलती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यूक्रेन से जो है वो कैस्पियन सागर की जो सीमा है वो नहीं लगती है। एक बार हम मैप में देख लेते हैं कि कैस्पियन सागर की सीमा किन किन देशों से लगती है।
यहाँ पे आप देखेंगे रशिया जो है इससे कैस्पियन सागर की जो सीमा है वो लगती है और उसके बाद है अजरबैजान, ईरान, तुर्कमेनिस्तान और कजाकिस्तान। ये पांच कंट्रियां हैं जिनकी सीमा कैस्पियन सागर से लगती है। यहाँ पे आप देखेंगे ये है वोल्गा रिवर जो कि कैस्पियन सागर में आकर के गिरती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आप देखिए दिया गया है कि निम्नलिखित में से किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। आपको बताना है कि लैंड ऑफ थाउजेंड लेक के नाम से किस कंट्री को जाना जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, फिनलैंड को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में दिया गया है कि अफ्रीका महाद्वीप में निम्नलिखित में से कौन सी झील भूमध्य रेखा पर स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, विक्टोरिया जो लेक है वो भूमध्य रेखा पर स्थित है। आप एक बार मैप में देखिए, ये है अफ्रीका कॉन्टिनेंट और यहाँ पे आप देखिए इक्वेटर जो कि जिसे भूमध्य रेखा कहा जाता है इसी पर ही स्थित है विक्टोरिया लेक। ठीक, आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में दिया गया है कि विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील वान झील किस देश में स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, तुर्की में स्थित है वान झील। ठीक, आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन जो कि इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा, इसमें दिया गया है कि आयरे झील कहाँ स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया में है आयरे झील। आप मैप में देखिए, ये है ऑस्ट्रेलिया का मैप और यहाँ पर स्थित है लेक आयरे। तो दोस्तों ये थे झीलों से रिलेटेड टॉप 15 क्वेश्चन। आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।